नमस्कार, आज की खबर चैनल में आपका स्वावत है, बात करेंगे हम इस वीडियो में आज के हमारे इतियास के बारे में, आज हमारे इतियास में क्या हुआ है, आज हमारे इतियास में किस महान पुरुष का जनम दिन है, आज हमारे इतियास में किस महान पुरुष की मृत्य देते हैं तो शुरू करते हैं आज के दिन कौन-कौन से महापूर्शों का जनम हुआ है आज गजानन माधो मुक्तीबोद का जनम दिन है गजानन माधो मुक्तीबोद का जनम 13 नवंबर 1917 को हुआ है और इनकी इम्रत्यू 11 सितंबर 1964 को हुई है गजानन माधो मुक्तीबोद ही इंदी साहिते के प्रमुक कवी, आलोचक, निबंदकार, कहानिकार तथा उपन्यासकार थे आज राय कृष्णेदास का जनम दिन है राय कृष्णेदास का जनम 13 नवंबर 1882 को हुआ है और इनकी इम्रत्यू गुनी 1885 को हुई है राय कृष्णेदास एक कहानिकार थे आज मह राजा रंजी सिंग का जनम दिन है महराजा रंजी सिंग का जनम 13 नवंबर 1780 को हुआ है और इनकी इम्रत्यू 27 जून 1849 को हुई है महराजा रंजी सिंग सिक सामराज्य के फेमस राजा थे वे शेरे पंजाब के नाम से जाने जाते थे आज जुही चाउला का जनम दिन है जुही चाउला का जनम 13 неवंबर 1977 को हुआ है। जुही चाउला बोलीवुड की famous अभी नेत्री है। आज अंबीका सोनी का जनम दिन है। अंबीका सोनी का जनम 13 नवंबर 1942 को हुआ है। अंबीका सोनी एक भार्ति है, राजनितिग्य है। अब हम आपको बताते हैं कि आज के दिन हमारी तियास में कौन-कौन सी प्रमु घटना है जो घटित हुई है 1921 आज के दिन American Aircraft Mariner 9 ने मार्स का चक्कर लगाया था 1967 में आज के दिन UN Secretary Council ने इराग पर प्रतिबंद लगाया था 1998 में आज के दिन दलाई लामा और यूएस प्रेसिडेंट बिल किलिंटन की मुलाकात हुई थी तो यह है आज का हमारे तियास आप हमारी चैनल आज की खबर को लाइक और सब्क्राइब करें नमस्कार